दोस्तों Apple ने कर दिया iOS 12 को launch इस महीने और मैंने अपने फोन को iOS 12 में अपडेट भी कर लिया है अपडेट करने के बाद कुछ major changes मेरे फोन में आये हैं जो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपसे share करने जा रहा हूं उस changes के बारे में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अभिशेक है आप देख रहे हैं हमारा चैनल Take Champ तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों अगर मैं बात करता हूं सबसे पहले features की तो सबसे पहला features इसका है Do Not Disturb आप देख सकते हैं यहां पर What's New में यहां पर Do Not Be Disturb करके लिखा हूआ है जो की एक नया फीचर सा इसमें तो इसे हमें इनेवल करना परता है Control Center में जाके तो Settings में जाके जस नीचे में आपको Control Center दिया हूआ है तो Control Center में आपको जाना होगा उसके वाद कस्टमाईज Control में जाके नीचे आप देख सकते हैं अपर Do Not Disturb वाइल ड्राइविंग है उसे जस्ट आप इनेवल कर ले तो इनेवल करेंगे तो आपके यह स्मार्ट कंट्रोल में आ जाएगा और जो आप Home सोँस्लाम के सिन्फ जो आपको के सांव्ण के सकते हैं तो देख सकते हैं आप लिक लोगाः फोर वें आवर उन्टी तॉमरों और रॉंन इ। इस लोकेशन को अपको ऑन्टीली लिप दिस लोकेशन एक सभसे इचा चीज है आप चाहें तो चीस लोकाशन में शाख कोई location है जा आपका office है तो आप चाहते हैं कि हम meeting में भी हैं तो इस location को आप enable कर दें तो आप जब तक इस location में रहेंगे तब तक आपको कोई disturb नहीं कर पाएगा कोई notification कोई call आपको नहीं आएगा साथी साथ आप schedule भी कर सकते हैं कोई customized time भी set कर सकते हैं कि इतना time से इतना time तक मुझे कोई disturb न करें तो आप यहाँ से set कर सकते हैं ठीक है दोस्तो तो यह है नया features Apple के तरफ से दůण डिस्टर ब का ठीक है दोस्तो तो अब चलते हैं हम लोग आप दूसरे features की तरफ टो चली दोस्तो आप चलते हैं जब आप फोन यूच करेंगे तो आपका स्क्रीन इनेमल होगा तो यह ज़स्ट एक अनालिसिस बताता है कि आप कितना सोचल निट वर्किंग यूच कर रहे हैं किरेटिविटी में किनना सामें दे रहे हैं तो मैं ओबरॉल तीन घंटा दस मिट अपना फोन यूच किया हूँ तो यही एक बता रहा है यही है दोस्तो स्क्रीन टाइम चेक यूर स्क्रीन टाइम चले दोस्तो आप चलते हैं अपने तीसरे फीजर्स के तरफ जिसका नाम है मिजर एन अब्जेक्ट किसी भी आप जिब्जेक्ट को आप मिजर्मेंट कर सकते हैं तो उसके लिए एक नया अप इंटेडूस किया है Apple ने जिस अप का नाम है मिजर तो आप देख सकते हैं मैं भी जा रहा हूँ इस अप को ओपिन करने के लिए तो आपको मिजर अप यहां मिल जाता है जस्ट सेलेक्ट कर लें जहां से अब जेक्ट का मिजर्मेंट करना है तो मैं यहां से सेलेक्ट कर रहा हूं तो इसे मीचे तक ड्रैक कर दिया तो आप देख सकते हैं कि यह 11 cm इसका साइज बतला रहा है ठीके दस्तों साथ ही साथ यह आटोमेटिक भी इसे यहां पर लाइट थोड़ा कम है से लिए दिखला नहीं रहा है यह आटोमेटिक भी अनालीशीस करता है जैसे कि देखिए यह फ़ोन मैं फ़ोड़ा लाइट इससे बढहा देता हूं जिसे पर जखर देंतों तो यह इसे आटोमेटीक अनालीश्य से कर लेगा और इसका टॉटल डामेशन यह आपको बतला देगा कि इसका height कितना है और इसका width किया है साथ ही साथ इसका area भी आपको इडिफाइन कर देगा तो आप देख सकते हैं यह आपके सामें दिख रहा है तो इसका area भी से डिफाइन कर रहा है ठीके दूस्तों लोग fourth features के तरफ जो कि notifications से रिलेटेड़ है और इसका नाम है fine-tunes your notification तो fine-tunes your notification में क्या होता है कि जब नोटिफिकेशन देखते हैं उपर से नीचे स्लाइट करके तो कुछ नोटिफिकेशन मुझे आ रखाया जादा तो नहीं है लग इतना महीं मैं आपको दिखला दूँगा तो इसे left-side करने पर देखे एक नया चिया है manage तो उस manage में क्या होता है कि आपको notification आप सेटिंग कर सकते हैं उसमें जाके कि मुझे किस जगह पर notification चाहिए साथी साथ अगर notification multiple है तो आप उस पर click करके multiple notification देख सकते हैं उस app से कि मुझे कितना notifications है उस app से तो जैसे आप देख सकते हैं आप पर कुछ दिया हुआ है find quietly और promptly यह आप कर सकते हैं फिर turn off कर सकते हैं Centix में जाके आप lock screen notification center banners पे भी आप इसे लगा सकते हैं ठीक है दोस्तों तो यह था notifications related और अब हम रोग चलेंगे इसके पाचमे features के तरफ जो की gallery से related है photos related है जिसका नाम है share your photos with friend दोस्तों share your photos with friend में क्या होता है कि आप अगर कोई photo अपने friends के साथ लिये हैं और वो आपके gallery में उस people में save है तो आपको recommend करेगा automatic कि आपको इन्हें photo send करना है ठीक है दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं पहले मैं बता दो कि यह gallery में भी इसका interface change किया गया है नीचे में जसे कि आप देख सकते हैं कि कुछ फोटोस सो कर रहे हैं मैं कितना भी वीडियो लिया हूं selfie लिया हूं लाइफ फोटोस कि ने लिए हैं पैनरोमा में कितने लिया है सारा मुझे यहाँ पर इसका summary बना के दिख रहा है तो यह एक नया इंट काम करता है दोस्तों यह है कुछ iPhone और iPad के डिवाइस के लिस्ट जिसमें iOS 12 सपोर्ट करता है लेकि सपोर्ट करने के वावजूर भी कुछ-कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो काम नहीं करते हैं जैसे कि Memoji का एक नया फीचर्स आया है जो कि इसमें सपोर्ट नहीं करता है iPhone 5S में स जैसे आपकी QR code को scan करते हैं उसके बाद दोस्तों इसमें जो incoming call आता है तो जो incoming call का name और numbers हो करता है वो थोड़ा बड़ा हो कि इसमें दिखला रहा है जो कि एक नया changes है इसमें तो दोस्तों यह सब major changes है जो हम लोग आज देखे हैं तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि आपको ह मारे वीडियो पसंद आया होगा so please don't forget to like and subscribe our channel thank you for watching